Hello students, today we will study about lesson 3 from English Channel book. Hello students, आज हम इंग्लिश चैनल बुक का लेसन थ्री पढ़ेंगे। The name of this lesson is Rabindranath Tagore. इस पाठ का नाम है रविंद्रनाथ टैगोर। यह पाठ रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में है। सबसे पहले वर्ड मीनिंग्स हम देखते हैं। फैसिनेटिंग, वेरी इंटरेस्टिंग। फैसिनेटिंग का मतलब होता है आकर्षक, बहुत आकर्षक या बहुत रुचिकर। Steeped in superstition, deeply influenced by foolish and unscientific beliefs. Unscientific beliefs, superstitions, इनका मतलब होता है अंधविश्वास। डीपली इन्फ्लुएंस्ड यानी डूबा हुआ, इसलिए इसका मीनिंग होगा अंधविश्वास में डूबा हुआ। ये दो ही मीनिंग्स हैं आपके पास। अब हम बीच में जब लेसन मैं आपको समझाती जाऊंगी तब कोई कोई टफ वर्ड आएगा तो मैं आपको उसका मीनिंग वहीं पर बता दूँ। Now we start our lesson. अब हम अपना लेसन शुरू करते हैं। Rabindranath Tagore was a great poet, artist, writer and composer. Poet का मतलब होता है कवि, आर्टिस्ट मीन्स कलाकार, राइटर यानी लेखक एंड कंपोजर का मतलब होता है रचनाकार। सो, इसका मतलब हुआ पूरी लाइन का कि रविंद्रनाथ टैगोर एक महान कवि, कलाकार, लेखक और रचनाकार थे। He was the first Asian to win the Nobel Prize for Literature in 1913. वे पहले एशिया के व्यक्ति थे। एशियन यानी जो एशिया में रहने वाले हैं उन्हें एशियन कहा जाता है। तो वे एशिया के पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्हें 1913 यानी 1913 में लिटरेचर, लिटरेचर का मतलब होता है साहित्य, लिटरेचर के लिए नोबेल प्राइज़ मिला था। रविंद्रनाथ टैगोर एशिया के पहले व्यक्ति थे जिन्हें 1913 में साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। Tagore wrote his first poem at the age of eight. Tagore ने अपनी पहली कविता आठ साल की उम्र में लिखी। He was also one of the leading supporters of India's independence movement. वह भारत की स्वतंत्रता के लिए जो आंदोलन चलाए जाते थे उसके लीडिंग सपोर्टर्स यानी मुख्य सपोर्टर थे, समर्थक में से एक थे। Now we start our lesson. अब हम अपना लेसन शुरू करते हैं। लेसन में जो भी टफ वर्ड्स आएगा मैं उसका मीनिंग आपको उसी समय वहीं पर बता दूंगी। If you were a look at a photograph of Rabindranath Tagore, you would think that he was a very serious kind of a person. यदि आप रविंद्रनाथ टैगोर की फ़ोटो यानी कि उनका चित्र देखेंगे, उनकी पिक्चर देखेंगे, तो आप सोचेंगे कि यह एक बहुत ही गंभीर प्रकृति के, गंभीर प्रवृत्ति के व्यक्ति थे। In reality he had a wonderful sense of humour and as a child was a great day dreamer. लेकिन रियलिटी में, वास्तविकता में वे, उनका जो सेंस ऑफ ह्यूमर था यानी कि उनकी जो हास्य प्रवृत्ति थी, सेंस ऑफ ह्यूमर यानी उनकी हास्य प्रवृत्ति, उनकी हास्य जो प्रवृत्ति थी वो बहुत ही वंडरफुल थी, अद्भुत थी। और जब वह बच्चे थे तो वो एक महान डे ड्रीमर यानी महान, अ, दिन में स्वप-, अ, स्वप्न देखने वाले यानी अपने ख्यालों में खोए हुए रहने वाले ऐसे इस प्रकार के व्यक्ति थे। He was born on 7th May 1861 in Calcutta, now Kolkata. उनका जन्म 7 मई 1861 को कैलकाटा में हुआ था, जिसे कि अब कोलकाता के नाम से जाना जाता है। Little Rabindranath found school dull. Little Rabindranath यानी जब रविंद्रनाथ छोटे थे, जब बच्चे थे, तब वह कैसे थे? स्कूल डल यानी स्कूल में वे कैसे रहते थे? बिल्कुल सुस्त रहते थे, ऐसा उन्हें पाया गया। स्कूल टाइम में वे एक सुस्त व्यक-, अ, विद्यार्थी के रूप में थे। As his classmates recited their lessons, Rabi would gaze out of the window, dreaming and observing nature. जब उनके क्लासमेट्स यानी उनके जो सहपाठी थे, उनके साथी थे जो, वे सब अब उनके लेसन्स रिसाइट करने में रहते थे, यानी उनकी, उनके पाठ को पढ़ा करते थे, तब रबी, रबी किसे, किसके लिए कहा गया है? रविंद्रनाथ टैगोर जी के लिए कहा गया है कि Rabi would gaze out of the window, वे खिड़की से बाहर टकटकी लगाकर नेचर को देखते रहते थे, ऑब्जर्विंग नेचर यानी नेचर को देखते रहते, उसका निरीक्षण करते रहते और उसके बारे में, उसके बारे में ही सपने देखते रहते, प्रकृति के बारे में। उन्हें नेचर से बहुत ज़्यादा लगाव था, प्रकृति जो नेचर था उससे वे बहुत अट्रैक्ट होते थे।
He found his world of fantasy so fascinating that as the years went by he stayed away from school to wander by the river. और जो उनका वर्ल्ड ऑफ फैंटेसी यानी जो उनकी काल्पनिक दुनिया थी, जो उनका कल्पना का जो पूरी दुनिया थी, वो बहुत ही इंटरेस्टिंग उनको लगती थी, बहुत ही आकर्षक लगती, वे अपनी दुनिया में ही खोए रहना चाहते थे। बहुत ही इंटरेस्टिंग उनको अपनी दुनिया लगती। जैसे जैसे समय बीतता गया वे स्कूल से दूर होते गए और नेचर में, रिवर में वांडर, वांडर यानी भटकना या घूमना, तो वे नेचर में घूमते रहते, नदियों के नदियों के किनारे घूमते रहते और स्कूल से दूर हो गए। नेचर अट्रैक्टेड हिम, नेचर ने उन्हें अट्रैक्ट किया, नेचर उन्हें आकर्षित करती थी, नेचर ने उन्हें आकर्षित किया। Next paragraph is Rabindranath's mother had a large family to look after and his father Maharshi Debendranath travelled a lot. Rabindranath की माताजी जो थी उनकी बड़ी फैमिली थी। रविंद्रनाथ बहुत बड़ी फैमिली को बिलोंग करते थे, उनके जो परिवार था वो बड़ा परिवार था, तो उनकी माताजी उस बड़े परिवार की देखभाल के लिए देखभाल करती थी और उनके जो पिताजी थे जिनका नाम महर्षि देवेंद्रनाथ था, वे बहुत ज़्यादा यात्राएँ करते थे, यानी कि वे अक्सर घर से बाहर रहते थे। Rabindranath had one constant companion Ishwar who was supposed to keep an eye on him. Rabindranath के एक स्थायी कंपेनियन थे, यानी एक उनके स्थायी साथी थे जिनका नाम था ईश्वर। वे उन पर नज़र रखते थे, यानी कि वे उनके साथ हमेशा रहते थे। Ishwar often entertained Rabindranath with stories from the Ramayana and enjoyed discovering the mysteries of nature with him. Ishwar जो कि उनके कंपेनियन थे, अक्सर उन्हें रामायण की कहानियाँ सुनाया करते थे, कहानियाँ सुनाकर उनका एंटरटेन करते थे, यानी उनका मनोरंजन करते थे और वे उनके साथ मिस्ट्रीज ऑफ नेचर यानी जो प्रकृति के रहस्य थे उनकी खोज भी किया करते और दोनों आनंदित होते थे। Though Rabindranath's parents often worried as to what would become on him, they were filled with pride when he began to write poetry at the age, young age of eight. यद्यपि रविंद्रनाथ के पेरेंट्स यानी माता-पिता जो थे वे अक्सर उनके लिए चिंतित रहते थे कि what would become on him, इनके साथ क्या होने वाला है, इसके लिए वे हमेशा चिंतित रहते थे कि यह कैसे कुछ करेगा, क्या करेगा ये आगे। They were filled with pride. जब वे ऐसे, ऐसा सोचकर चिंतित होते थे तभी वे गर्व से भर गए। क्या जानकर he began, when he began to write poetry at the young age of eight, कि जब वे ऐसे चिंतित रहते थे रविंद्रनाथ के लिए, तब उन्हें यह पता चला कि रविंद्रनाथ आठ साल की छोटी सी उम्र में ही उन्होंने पोएट्री यानी कि कविता लिखना शुरू कर दिया था। यह जानकर वे गर्व से भर गए या वे बहुत उन्होंने गर्व महसूस किया रविंद्रनाथ के पेरेंट्स ने। At seventeen they sent him to England for higher studies. और सत्रह साल की उम्र में उन्हें हायर स्टडीज़ यानी आगे की पढ़ाई के लिए इंग्लैंड भेजा गया। He returned home to take up writing and acting. वे घर लौटे लेकर लेखन और एक्टिंग यानी एक्टिंग यानी अभिनय को लेकर वे घर लौटे। मतलब जब वे घर लौटे तो उनका राइटिंग स्किल और एक्टिंग स्किल काफ़ी डेवलप हो चुकी थी। In 1883 Rabindranath married Mrinalini Devi. अठारह सौ तिरासी में 1883 में रविंद्रनाथ की शादी मृणालिनी देवी से हुई। One day Rabindranath father called him and said, एक दिन रविंद्रनाथ के पिता ने उन्हें बुलाया और कहा, Rabi you have a family now. Rabi अब तुम्हारी भी परि फैमिली है या अब तुम्हारा भी परिवार है। I think you are responsible enough to take charge of our land at Kushtia now in Bangladesh. मैं ऐसा सोचता हूँ कि तुम अब इतने रिस्पॉन्सिबल हो गए हो या जिम्मेदार हो गए हो कि तुम कुश्तिया में हमारी जो ज़मीन है उसका चार्ज ले सको, उसकी ज़िम्मेदारी ले सको, इतने जिम्मेदार तुम अब हो चुके हो। What do you think, तुम क्या सोचते हो, ऐसा रविंद्रनाथ के पिता ने उनसे पूछा। Enough for today, thank you so much.